उनको नहीं मिल पाया तो। और बच्चे की भी आत्मा हमेशा तड़पेगी। जिसने अत्याचार किया, इससे बड़ा अत्याचार चार साल के बच्चे के जिसने बेवजह जो अब तक क्लियर नहीं हुई और फिर भी उसका हत्या उसको हत्या कर दी गई है। मैं तो समझता हूँ भाई, आगे तो परमात्मा की लेखनी ही उसको।
नमस्कार, मैं हूं अजय भारद्वाज और आप इसमें ग्राउंड मीडिया देख रहे हैं। और लगातार जस हत्याकांड का जो मामला है पूरे देश में वायरल होने लग रहा है। पूरा देश केवल एक ही मांग करने लग रहा है कि आखिरकार इस प्यारे से मासूम बेटे को, जस को कब न्याय मिलेगा। इस वक्त मैं जस के घर के बाहर हूं, बिल्कुल ये पीछे आप देख सकते हैं जस का मकान है और साथ में ही जो कातिल अंजलि है वो ये कातिल अंजलि का ये मकान है। इसी कमरे में छोटे से मासूम बच्चे का गला घोट करके मार दिया जाता है और साथ में जो ये टीन है यहाँ पर, या इस इसके ऊपर जो उसकी बच्चे की लाश है वो मिलती है। पूरे देश से व्यक्ति यहाँ पर पहुँच रहे हैं, दुख में शामिल हो रहे हैं, केवल एक ही मांग लगा रहे हैं, एक ही न्याय की पुकार कर रहे हैं कि उन दोषियों को फांसी की सज़ा होनी चाहिए। जो भी इस घटना को सुन रहा है उनकी आत्मा रो रही है, उनकी आंखों से पानी निकल रहा है। अ, क्या नाम है जी आपका?
नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
मेरा कृष्ण कुमार है जी, गाँव गाँव कोल से जी।
कृष्ण कुमार जी, क्या कहेंगे इस पूरे घटनाक्रम को लेकर के?
तो
आज भी जी।
ये घटना बहुत खतरनाक घटी हुई है जी। सुनो मेरी बात, इससे कि एक बच्चे साढ़े चार साल के बच्चे के साथ इतना मारना उसको, क्या तो उसके साथ क्या लड़ाई बच्चे बच्चों को क्या मालूम है जी, क्या क्या ये अंजलि का मकान आपने देखा है?
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म बिल्कुल, चार इंच का फर्क है केवल मकान में, चार इंच की दीवार है केवल।
दो ताऊ चाचे के पास नहीं बच्चा। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
बिल्कुल जी।
तो जैसे बच्चे उठे बाबे बस करे गए, लेकिन बच्चा तो यही था जी।
हम्म। हम्म हम्म।
बहुत बेदर्दी के साथ बच्चा मारा गया जी। हम तो यही प्रार्थना करते हैं आपके न्यूज़ के माध्यम से कि उसको फांसी दी जाए जो उसकी दोषी है।
हम्म हम्म।
यही है जी, वो जी।
बिल्कुल। क्या क्या नाम है जी आपका?
मेरा नाम धर्मवीर सिंह है जी।
धर्मवीर जी, क्या कहेंगे इस पूरे घटनाक्रम को लेकर के? पुलिस प्रशासन की तरफ से अभी तक परिवार वाले संतुष्ट नहीं है, कह रहे हैं कि अकेली अंजलि ये कांड नहीं कर सकती है।
पुलिस प्रशासन कहने को तो ये कह रही है भाई अपना तरफ से हम कार्रवाई कर रहे हैं, लेकिन इतने दिन के दौरान पुलिस के भी कहीं ना कहीं ढील नज़र थोड़ी सी आ रही है।
हम्म। हम्म हम्म।
काम भी कर रहे हैं लेकिन ढील भी आ रही है, क्योंकि एक ही क्वेश्चन बार बार सबके माइंड में यही घूम रहा है कि भाई चाहे वो उसके ए, क्या थे राजेश की घरवाली ने किया या उसकी मदर ने किया या अंजलि ने किया, तो किया तो किया, वो क्यों किया?
हम्म।
ये पुलिस आज तक इतने सात आठ दिन में क्लियर क्यों नहीं कर चुकी?
आ, बिल्कुल, क्यों, यानी कि क्यों? बिल्कुल। हम्म।
ये ये क्वेश्चन बार बार सभी के जहन में उठ रहा है।
हम्म।
एक बच्चे का, और इसमें कोई आप चाहे वो आपसी भाईचारे का भी विश्वास उठ रहा है, मुझे एक चार इंच की दीवार जिसके बीच में हो उस पे अपने पे कौन विश्वास करेगा आगे आने वाले में।
हम्म।
अगर ये इसमें सही नहीं आए, नहीं मिला किसी को, तो ये धीरे धीरे ऐसे समाज ख़त्म होता चला जाएगा।
हम्म।
अगर इसमें पुलिस की कहीं भी थोड़ी सी दिक्कत कह लीजिए या कमी कह लीजिए वो नज़र आई तो इस, इस, इस समाज को बिठाने में पुलिस का अहम रोल होगा। अगर इसमें आप अपने सही न्याय उनको नहीं मिल पाया तो। और बच्चे की भी आत्मा हमेशा तड़पेगी जिसने अत्याचार किया इससे बड़ा अत्याचार चार साल के बच्चे के जिसने बेवजह जो अब तक क्लियर नहीं हुई और फिर भी उसका हत्या उसको हत्या कर दी गई है। मैं तो समझता हूँ भाई आगे तो परमात्मा की लेखनी ही उसको संभालेगी।
बिल्कुल, ये अकेला जस बेटा यानी कि इस परिवार का बेटा नहीं था, पूरे हरियाणा पूरे देश का बेटा है। न्याय की गुहार लगाई जा रही है। हर कोई केवल यह कह रहा है कि एक बार हमें कातिलों के सामने ला के खड़ा कर दिया, हम उनकी गर्दन काट देंगे। ऐसी बात कही जा रही है पूरे हरियाणा के द्वारा। बहुत सारे लोग हैं कह रहे हैं कि हमारे सामने ला दो एक बार, हम उनकी गर्दन काट देंगे।
गर्दन काट देंगे जी, क्यों चार साल के बच्चे की हत्या कर रही है जी, सारे भारत का बच्चा है वो, तो बहुत अफसोस की बात है ये, एक किस्म का बहुत ही माड़ा काम है जी।
जी। हम्म हम्म। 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 हम्म
तो वही बात है जी, गर्दन तो काट देंगे जी, देखो सामने आएगी तो भी काट देंगे जी, क्यों बच्चा पे
हम्म। हम्म। यानी कि कल इन आज इसके बच्चे के साथ किया, कल किसी के बच्चे के साथ भी वो ऐसा कांड हो सकता है।
हाँ तो ये बात है जी। हम तो पुलिस प्रशासन यही कहते हैं कि जो दोषी है उसको फांसी दी जाए, यही हम तो मांग करते हैं जी।
हम्म। बिल्कुल। क्या आप अपील करेंगे प्रशासन से, पुलिस प्रशासन से लास्ट में?
प्रशासन से तो यही अपील है, प्रशासन के जो पुलिस के हाथ में न्याय की बागडोर हम समझते हैं, जो न्यायालय के लिए का एक फर्स्ट पहलू होती है पुलिस, और न्यायालय उसी की आधारित रिपोर्टों पे अपना न्याय निर्धारित करता है। अगर पुलिस की रिपोर्ट उसमें सही कहीं भी इधर उधर किसी को बचाने की कोशिश की गई या तो आगे न्यायालय भी उसमें क्या कर पाएगा।
हम्म हम्म।
हर दिल छोटा, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, हर इंसान की यही चाहत है भाई उसको बच्चे को न्याय मिले बस, और जल्द से जल्द मिले, क्योंकि पब्लिक इतनी उत्तेजित होती जा रही है, जितना डिसीजन लेट होते, हाँ छानबीन जितनी लेट हो रही है पब्लिक के दिमाग में उत्पात बढ़ता नजर आ रहा है।
लेट होगा उतनी अग्रेसिव होती जा रही है जनता, बढ़ता नजर। बिल्कुल। कैमरामैन को कहूँगा मैं एक बार आए, और आप सभी से भी मेरा निवेदन है कि आप जितने भी साथी एक बार जुड़े हैं इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यहीं पर यही वो टीन है, बार बार हम आपको ये भी दिखा रहे हैं कि इसी टीन के ऊपर जस बेटे की लाश मिलती है, लेकिन कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन भी अपनी जो कार्रवाई है वो करने लग रहा है। एसपी साहब का खुद बयान इस मामले के ऊपर आया था, किसी भी निर्दोष व्यक्ति को इसमें फंसाया नहीं जाएगा, केवल और केवल जो दोषी व्यक्ति है इस मामले मर्डर प्लानिंग में जो भी शामिल है, कि जिसने मर्डर किया या फिर प्लानिंग का जो भी हिस्सा रहा है, उसको हम उचित कार्रवाई ज़रूर करेंगे। उसके ऊपर हम जो भी धाराएं लगती हैं उन धाराओं के तहत जो मर्डर केस जो लगता है वो हम आपको ज़रूर दिखाएंगे। ग्राउंड मीडिया के माध्यम से आपको ये इस कमेंट बॉक्स में आपने अपनी राय ज़रूर रखनी है और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जस बेटे को न्याय मिले। जस्टिस फॉर जस लिख करके आप पोस्ट ज़रूर करें आपके फेस फेसबुक अकाउंट के ऊपर, आप व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर, इस बेटे के न्याय के लिए ग्राउंड मीडिया के लिए अपने कैमरा सहयोगी इंचार्ज के साथ मैं जवाब।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए ग्राउंड मीडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।